नमस्कार दोस्तों तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? दोस्तों जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि कल केवीएस के द्वारा जैसे का स्कोर कार्ड जारी कर दिया गया है और बहुत सारे दोस्तों का स्कोर में ये देखने को मिला कि उनका स्कोर डिक्रीज हुआ है है ना। बहुत ज़्यादा चार से पाँच नंबर उनका कम भी हुआ है और कुछ दोस्तों का इंक्रीज भी हुआ है, है ना। तो सीबीएसई के द्वारा कौन सी प्रक्रिया अपनाई गई, किस तरह से स्कोर कम किया गया, इतना ज़्यादा वेरिएशन किसी भी एग्ज़ाम में देखने को नहीं मिलता है, लेकिन इस बार केवीएस के नॉर्मलाइजेशन में देखने को मिला। ये जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रहा है वो सीबीएसई के द्वारा कंडक्ट करवाया जा रहा है। और इसके अलावा आप लोग जानते हैं कि स्किल टेस्ट जो हुआ है इसमें भी गड़बड़ी देखने को मिल रही है। पेपर में भी न्यूज आया था कि पटना के कुछ सेंटर पे धांधली चल रही थी और पटना के अलावा भी कुछ कुछ सेंटर पे गड़बड़ी देखने को मिली है और आप लोग भी कमेंट्स करके बता रहे हैं। ओके, तो इसी के रिगार्डिंग आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आपको करना क्या चाहिए, क्योंकि कैंडिडेट आप हैं, यदि आप अपना रिप्रेजेंटेशन अच्छे से देंगे तो इस पर केवीएस कुछ ठोस कदम उठा सकता है। ओके, क्योंकि स्कोर कार्ड जो जारी किया गया है जैसे का, वो आप ही के रिप्रेजेंटेशन के आधार पे जारी किया गया है, क्योंकि आप ही सबके द्वारा केवीएस को मेल किया गया कि अपना स्कोर नहीं जान पा रहे हैं कि मेरा स्कोर कितना हुआ है नॉर्मलाइजेशन के बाद। उसके बाद केवीएस ने सीबीएसई को बताया कि ऐसा ऐसा इशू है, उसके बाद स्कोर कार्ड जारी किया गया है, नहीं तो आपका स्कोर कार्ड फाइनल रिजल्ट के बाद आता। ओके, हाँ, तो इसी के रिगार्डिंग आपको बता रहे हैं कि आप स्किल टेस्ट को लेके, स्किल टेस्ट में जो धांधली हुई है, आपके पास यदि कोई प्रूफ हो या फिर ना हो तो भी आप मेल करें। और इसके अलावा आपका जो स्कोर डिक्रीज हुआ है, इतने सारे शिफ्ट में स्कोर डिक्रीज क्यों हुए हैं, आप लोग अपना रिप्रेजेंटेशन दे सकते हैं। और जो भी आपको लिखना हो कि इसमें एग्ज़ाम में धांधली हुई है, एग्ज़ाम अच्छे से कंडक्ट नहीं करवाया गया है, आपको जो भी कहना हो आप ज़्यादा से ज़्यादा केवीएस को मेल करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। कुछ अच्छी न्यूज़ आ सकती है, जैसा कि आपका स्किल टेस्ट दोबारा हो सकता है। और स्किल टेस्ट के लिए आप लोग ये भी लिख सकते हैं कि पहले से इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई कि backspace काम करेगा कि नहीं करेगा। और कुछ दोस्त लोग ये बता रहे थे कि सीपीटी का क्वेश्चन ओनली इंग्लिश में था। अब आप लोग बताइएगा कि ओनली इंग्लिश में आया था या फिर इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में था। ओके, क्योंकि सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में होगा तो फिर आप लोग ज़रूर से ज़रूर अपना रिप्रेजेंटेशन दें कि सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में क्यों था। ओके, और यदि था तो पहले से क्यों नहीं बताया गया था। तो आपको करना क्या है, आइए आपको जल्दी से बताते हैं। तो आप लोग केवीएस के वेबसाइट पे आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे कंटेक्ट अस है। ओके, तो इस पे हम जब क्लिक करेंगे तो कंटेक्ट अस पे क्लिक करने के बाद ऑल टू ऑल ऑफिशियल का ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर आ जाएगा। अब आपको करना क्या है, आप इसमें नीचे आएंगे तो आप लोग नीचे आएंगे तो एक देखेंगे एडमिनिस्ट्रेशन सेक्शन है। ओके, और इसमें जो सबसे ऊपर है ये आपका अजीता लोंगजाम का है। आप लोग देखते होंगे रिजल्ट के कॉपी पे नोटिस जो भी आ रहा है केवीएस एग्जाम से संबंधित, उस पे इन्हीं का साइन रहता है अजीता लोंगजाम का। ओके, तो आपको करना क्या है, आपका यदि स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग कोई इशू है, आपके पास कोई प्रूफ है, धांधली हुई है, यदि आपके पास कोई प्रूफ नहीं भी है तो भी आप इस ईमेल आईडी पे मेल करें, अपना रोल नंबर, अपना एप्लीकेशन नंबर, आपका क्या नाम है, आपका एग्ज़ाम सेंटर कहाँ था, सब कुछ आप लिखें और बताएं कि वहाँ पे क्या हुआ है। ओके, यदि आप इंग्लिश में अच्छे से नहीं लिख सकते हैं तो आप हिंदी में ही लिखकर मेल करें, जैसे आपको आता है वैसे आप मेल करें। नहीं तो आप एक एप्लीकेशन लिख लें पेपर पे और उसको आप स्कैन कर लें, मोबाइल से फ़ोटो ले लें, उसको अटैच करके आप इस ईमेल आईडी पर मेल करें और सब कुछ बताएं कि ऐसा ऐसा हुआ है और ये चीज़ होना चाहिए, backspace नहीं यूज होगा इसके बारे में नहीं बताया गया, पहले से सीपीटी के बारे में ऑल टू ऑल जानकारी नहीं दी गई। जो भी आपका इशू है, जो भी आपके मन में डाउट है, जो भी आप कहना चाहते हैं आप कहें इस ईमेल आईडी पे। आप यदि चाहते हैं फ़ोन से बात करना तो आप इस फ़ोन नंबर पे फ़ोन लगाएं और यदि कोई रिसीव करते हैं तो उनको आप अपना बात बताएं। ज़्यादा से ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन जाएगा उसके बाद ही कोई ठोस कदम उठाया जा सकता है। ओके, और इसके अलावा जो डिप्टी कमिश्नर हैं आप इनको भी मेल कर सकते हैं, इनको भी कर सकते हैं। ओके, ऊपर से जो भी टॉप थ्री ऑफिशियल हैं आप इनको मेल करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। और आप इस कंटेक्ट नंबर पर भी कॉल करके अपना इशू बता सकते हैं यदि कोई रिसीव करते हैं कॉल तब। ओके, इसका एग्जाम में यदि आपको लगता है कि कोई धांधली हुई है, अच्छे से एग्जाम नहीं हुआ है, normalisation अच्छा से नहीं किया गया है, उसमें कुछ गड़बड़ी हुई है, आपको यदि लगता है कि टेक्निकल गड़बड़ी हुई है, बहुत सारे कैंडिडेट का स्कोर डिक्रीज हुआ है, तो आप वो भी लिखें, वो भी आप ज़्यादा से ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन दें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। कैंडिडेट आप हैं, आप ज़्यादा से ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन देंगे तो इस पर कुछ ठोस कदम उठाया जा सकता है। अब ऐसा होगा कि दो तीन मेल आएगा तो उस पर कुछ भी नहीं हो सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट करेंगे तो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। ओके, और इसके अलावे सेम चीज़ आप सेम मेल कमिश्नर को भी कर सकते हैं, जो केवीएस के कमिश्नर हैं। यहाँ पे आप लोग देखें अभी जो है निधि पांडे केवीएस के कमिश्नर हैं, आप इनको भी मेल कर सकते हैं सेम चीज़। ओके, तो आप एडमिनिस्ट्रेशन के जो ज्वाइंट कमिश्नर हैं उनको तो आप मेल करें ही करें, और उसके अलावा आप कमिश्नर को भी मेल कर सकते हैं और आप अपना इशू बता सकते हैं। तो आपसे हम यही कहेंगे कि यदि आप चाहते हैं कि स्किल टेस्ट दोबारा से हो, अच्छा से हो, जो भी आपका इशू है, backspace यदि उसमें अलाउ हो, जो भी आपका इशू है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन दें। ओके, और जिन दोस्तों को लगता है कि उनका स्कोर डिक्रीज नहीं होना चाहिए तो आप भी ज़्यादा से ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन दें, तो हो सकता है कि आपके लिए कुछ अच्छा न्यूज़ आ जाए। ओके, तो दोस्तों यदि आप लोग चाहते हैं तो अपना रिप्रेजेंटेशन दें और अच्छा से दें, ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट मेल करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। ओके, तो दोस्तों इस वीडियो में यही जानकारी थी। आपके मन में यदि कोई डाउट है तो आप कमेंट्स करें, रिप्लाई देने का कोशिश करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा खासा न्यू वीडियो लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।